Time and distance. वैसे तो आप लोगों ने ये टॉपिक फिजिक्स में भी पढ़ा है, units, measurement, time and distance. Math और फिजिक्स दोनों ही सब्जेक्ट्स में बहुत ही चैलेंजिंग पोर्शन हमेशा से रहा है। कन्वर्जन ये एक प्रॉब्लम भी हो सकती है, और अगर हम गवर्नमेंट exams, Ntpc, RRB इस तरीके के किसी exams के पर्सपेक्टिव से सोचें तो ये एक चैलेंजिंग टॉपिक हमारा सबसे बड़ा प्लस पॉइंट भी बन सकता है। नमस्कार, मेरा नाम है abhinav toshanshu pandey और आज हम एक नई सीरीज़ चालू कर रहे हैं, समय और दूरी, time and distance. यहाँ इस वीडियो में हम इसके बहुत ही ज़्यादा बेसिक्स क्वेश्चंस देखेंगे और ग्रेजुअली धीरे-धीरे करके, अ, थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी लगाएंगे, तो आप मेरे साथ बने रहिए। These videos are brought to you by Photon. अगर आपको ये वीडियोस पसंद आते हैं तो इन्हें लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं म, करना मत भूलिए। मैं आप सबका फिर से स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल फोटोन में। तो आइए समझते हैं व्हाट इज़ द मैटर। अगर हम स्पीड की बात करें या एक और कीवर्ड है वेलोसिटी, ओके सो अगर हम स्पीड की बात करें या वेलोसिटी की बात करें, हिंदी में इसको बोलते हैं चाल, गति, वेग और रफ्तार, ठीक है। तो यहाँ सबसे पहले जो समझने वाली बात यह है कि समझ लीजिए कि एक पॉइंट है ए, यहाँ पर से, आ, कोई ऑब्जेक्ट, कोई वस्तु अपनी पोजीशन को चेंज करके बी में जाती है। तो यहाँ दो फैक्टर्स हैं, पहला कि इसको ये करने में कुछ टाइम लगेगा और दूसरा क्योंकि इसकी पोजीशन चेंज हो रही है इसलिए कुछ distance होगा या कुछ डिस्प्लेसमेंट होगा। इस पूरे इंसिडेंस को बोलते हैं मोशन, ओके। इसका एक फिजिक्स वाला भी पार्ट है जिसके बारे में मैं ज़्यादा डिटेल से डिस्कस नहीं करूंगा, लेकिन कुछ फंडामेंटल, कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हमको पता होनी चाहिए। जब हम distance की बात करते हैं, जब हम डी की बात करते हैं, तो इसके बहुत सारे अलग-अलग यूनिट्स हो सकते हैं। distance को मेजर करते हैं हम मीटर से, फुट से, किलोमीटर से, और भी बहुत सारे यूनिट हैं, ठीक है। उसी तरीके से जब हम टाइम की बात करते हैं तो टाइम को मेजर करने के लिए हमारे पास है सेकेंड्स, Minutes, hours, days and so on. ठीक है, अगर हम स्टैंडर्ड यूनिट की बात करें, एक ऐसा यूनिट जिसको पूरे वर्ल्ड में इजीली फॉलो किया जाता है, तो वो है distance के लिए मीटर और टाइम के लिए सेकंड। अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं स्पीड की। स्पीड होता क्या है? तो आप ये समझ लीजिए कि किसी पॉइंट ए से किसी पॉइंट बी में जाने के लिए हमको जो distance ट्रेवल करना है और उसके बीच में हमको जो टाइम लगा, लगेगा। अब अगर सेम distance ट्रैवल करने के लिए कम टाइम लगता है तो स्पीड हो जाती है ज़्यादा। मतलब जितने कम समय में आपने वो distance कवर किया, आप उतनी ज़्यादा स्पीड से चले। सो, एक रिलेशन तो हमको इजीली समझ में आता है कि speed is inversely proportional to time. मतलब जितना ज़्यादा टाइम लगाएंगे स्पीड उतनी कम होती जाएगी। ये समझना इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने समझा दिया। ओके, फिर दूसरी बात ये है कि आप अगर इस distance को बढ़ा के कुछ और बड़ा कर दें, तब भी आपको ज़्यादा distance कवर करने के लिए ज़्यादा टाइम लगेगा। तो अगर हम distance बढ़ा दें, मतलब अगर मान लीजिए कि आप पाँच मिनट में कोई लड़का पाँच किलोमीटर चल सकता है और उसी पाँच मिनट में कोई लड़का दस किलोमीटर चल सकता है, तो हमको ये पता है कि जिसने ज़्यादा लंबी दूरी तय की उसकी स्पीड ज़्यादा थी। आपको बात समझ में आई होगी। तो इसका मतलब ये है कि स्पीड, स्पीड जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है distance के। ठीक है, अगर आप स्पीड बढ़ाएंगे, अगर आप ज़्यादा distance कवर कर सकते हैं तो आपकी स्पीड भी ज़्यादा होगी। अगर आप कम distance कवर कर सकते हैं उसी टाइम में तो आपकी स्पीड भी कम होगी। अगर हमने इन दोनों बातों को एक साथ मिला दिया, अगर हमने इस वाली स्पीड जो कि टाइम के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है और इस वाली स्पीड जो कि distance के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इन दोनों चीज़ों को मिलाया, तो फिर हम एक नए कंक्लूजन में पहुंचते हैं और वो है speed S is equal to distance upon time. चाल बराबर, चाल बराबर दूरी बटा समय। यहाँ तक की बात क्लियर थी। अब distance का यूनिट होता है मीटर, टाइम का यूनिट होता है सेकंड, तो स्पीड का यूनिट हो जाएगा, स्पीड का जो मात्रक हो जाएगा वो है मीटर पर सेकंड।
उसी तरीके से अगर हम लोगों ने माना कि दूरी का मात्रक है किलोमीटर और समय का मात्रक है आर मतलब घंटे, तो फिर इस केस में स्पीड का, इस चाल का मात्रक हो जाएगा किलोमीटर प्रति घंटा या किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब हमारे पास में ये फॉर्मूला आ गया जहां कहते हैं कि speed is equal to distance upon time. ठीक है, इस फॉर्मूला के साथ साथ अगर हम इस फॉर्मूला में थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन करें तो क्या हो जाएगा, ये देखते हैं कैसे होता है। तो यहाँ S is equal to D by T होता है, यहाँ टी डिनोमिनेटर में है, हर में है, अगर इसको इक्वल टू साइन के उस तरफ भेजेंगे तो ये वहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और हमारे पास में नया फार्मूला आया distance is equal to speed into time. तो ये पहला टाइप का फार्मूला हो गया। उसी तरीके से अगर हम टी को वहाँ छोड़ने के बाद में, टी को यहाँ रखने के बाद में अगर एस को दूसरी तरीके तरफ भेज दें तो ये डिनोमिनेटर में चला जाएगा और हमारा अगला फार्मूला हो जाएगा time is equal to distance upon speed. ये समझना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम कुछ कुछ कैलकुलेशन इस फॉर्मूला के सेट को यूज़ करके करने वाले हैं। ये पहला फॉर्मूला, ये दूसरा फॉर्मूला और ये तीसरा फॉर्मूला। ठीक है, तो मैं सोचता हूँ कि आप लोगों को ये तीनों चीज़ें समझ में तो आई होंगी। आप हमेशा ये ध्यान में रखिए कि हमको यूनिट में भी ध्यान रखना है। अब बढ़ेंगे हम अपने क्वेश्चंस की तरफ और हमारे क्वेश्चंस क्या बोलते हैं चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे हमारा पहला क्वेश्चन, और हमारा पहला क्वेश्चन कहता है कि एक ट्रेन है जो 45 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। यहाँ ध्यान दीजिए कि यहाँ जो यूनिट है वो किलोमीटर पर आवर में है। How many seconds, अब टाइम जो अगली बार क्वेश्चन पूछ रहा है वो सेकंड में पूछ रहा है, तो यहाँ सेकंड है और यहाँ आवर्स में है, मतलब चीज़ें काम नहीं करेंगी। ठीक है, तो अब distance क्या है, distance है फोर बाई फाइव किलोमीटर। तो हमको क्या करना पड़ेगा, चलिए देखते हैं। ओके, तो सबसे पहले स्पीड देख लेते हैं, और स्पीड थी 45 किलोमीटर पर आवर, 45 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब अगर इस 45 किलोमीटर पर आवर को, क्योंकि यहाँ मुझे आवर्स नहीं चाहिए तो यहाँ मुझे क्या चाहिए, सेकंड्स चाहिए। तो हम एक चीज़ सोच लेते हैं कि अगर मैं इसको सेकंड्स में कन्वर्ट कर दूं तो मेरे पास एक ऑलरेडी जाना पहचाना यूनिट है मीटर पर सेकंड, और मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले हमको पता है one kilometre is equal to one thousand metre. तो 45 किलोमीटर, ये किलोमीटर यहाँ से हटाएंगे और 1000 मीटर का गुणा कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। उसी तरीके से हमको एक बात और पता है कि एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो ये एक घंटा जो था यहाँ उस घंटे को काटे और हम लोगों ने 60 मल्टीप्लाई कर दिया, तो अब हमारे पास आ गया मिनट। हमको ये भी पता है कि एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं और हमको सेकंड की ज़रूरत है, तो ये मिनट भी हम लोगों ने काट दिया और हम लोगों ने फिर से 60 का मल्टीप्लाई कर दिया ताकि हमको सेकंड्स में मिल सके। तो अब जो कटता है वो काटिए और हमारे पास में जो नंबर बचा वो क्या है, 45, सो थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री फिफ्टीन ज़ा फोर्टी फाइव, पंद्रह तिया पैंतालीस। ओके, फिर यहाँ देखते हैं थ्री टू ज़ा, थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो मेरे पास बच गए फिफ्टी डिवाइडेड बाय फोर। ठीक है, तो ये हो गई मेरी स्पीड मीटर पर सेकंड में। पहले ये किलोमीटर पर आवर में था और अब मैंने यूनिट कन्वर्ट करके इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लिया, तो हमको स्पीड के बारे में पता चल गया। अगली बात क्या है, अगली बात है कि ये जो distance है वो क्या है, फोर बाई फाइव किलोमीटर। अब क्योंकि वहाँ स्पीड में हमारे पास मीटर है तो फोर बाई फाइव किलोमीटर को भी हम मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। और फोर बाई फाइव मीटर क्या होता है, तो फोर बाई फाइव किलोमीटर, हमको पता है कि हमको किलोमीटर नहीं चाहिए, ये कट करना है। तो कट करने के लिए क्या करेंगे, इंटू थाउजेंड मीटर। भाई one kilometre is equal to one thousand metre, तो हम लोगों ने किलोमीटर हटाया, वन थाउजेंड आ गया, और फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू हंड्रेड ज़ार वन थाउजेंड, तो हमको मिल गया एट हंड्रेड मीटर। ये क्या है, ये है हमारा distance. अब हमको distance पता है एट हंड्रेड मीटर और हमको स्पीड भी पता है वो कितनी है, स्पीड है फिफ्टी डिवाइडेड बाय फोर। ये जो फोर है ये जो फोर है वो ऊपर चला जाएगा और क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो इसको यहाँ से कट कर देते हैं। अब जो कटता है वो कटाइए और एट थ्री ज़ा eight thirty two, three twenty divided by five, ये हमारे पास आया। तो अब ये अभी भी कटता है तो काट देते हैं और हमको मिलेगा फाइव फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, मतलब हमको मिलता है सिक्सटी फोर सेकेंड्स और ये है टाइम। हम लोगों ने अभी अभी फॉर्मूला देखा था, time is equal to distance by speed, और हम लोगों ने ये चीज़ यूज़ की। तो अब देखते हैं कि 64 सेकेंड हमारे ऑप्शन में है कि नहीं। अगर है तो यही हमारा करेक्ट ऑप्शन है और 64 सेकेंड it is. सो हमारा पहला ऑप्शन 64 सेकेंड है। मैं समझ रहा हूँ कि आप लोगों में से कुछ लोगों को लगता है कि थोड़ी स्पीड और होनी चाहिए, लेकिन मुझे उन सारे स्टूडेंट्स के बारे में सोचना है जिनको चीज़ें समझने में थोड़ा टाइम लगता है। तो बी पेशेंट्स, आप खुद भी पेन कॉपी लेकर बैठे हैं तो आप भी मेरे साथ साथ सॉल्व करते जाएं और देखिए, चेक कीजिए कि आपके आंसर्स मैच करते हैं कि नहीं। तो हम बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है, a man crosses a road of 250 metres wide in 75 seconds, his speed in kilometre per hour. तो सबसे पहले हमको ये है distance पता चल गया, यहाँ हमको टाइम पता चल गया, और स्पीड की, स्पीड का फॉर्मूला होता है distance अपॉन टाइम। तो ये हो जाएगा two fifty divided by seventy five, so five three twenty five three ज़ा एंड ट्वेंटी फाइव टेन ज़ा, टेन बाई थ्री। ये हमको मिल गया क्या, ये हमको मिल गई स्पीड। ओके, लेकिन ये स्पीड मीटर पर सेकंड में है, क्योंकि अगर आप चाहें तो आप यहाँ ध्यान दे सकते हैं कि ये जो distance का यूनिट था वो मीटर में था और जो टाइम था वो सेकंड में था, तो हमको मीटर पर सेकंड में ये इन्फॉर्मेशन मिली है। अब मीटर पर सेकंड को, अ, किलोमीटर पर आवर में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो मैं आपको बता दूं। मान लीजिए मेरे पास है वन मान लीजिए मेरे पास है वन मीटर पर पर वन सेकेंड, ये मेरी स्पीड है। इसको अगर मुझे किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है तो हमको पता है कि one metre is equal to one divided by thousand kilometre, क्योंकि अगर मैं आपको बोलूँ पाँच हज़ार किलोमीटर को मीटर्स में कन्वर्ट करो या पाँच हज़ार मीटर्स को किलोमीटर में कन्वर्ट करो तो आप क्या करेंगे, आप थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, हम थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। उसी तरीके से अगर सेकंड्स को आवर्स में कन्वर्ट करना है तो हम लोगों ने जब आवर्स को सेकंड में कन्वर्ट किया था तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी मतलब थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया था। अब हम डिवाइड कर देंगे तो ये थ्री सिक्स डबल ज़ीरो हो जाएगा। जो कटता है वो काट देते हैं और हमको मिलता है एटीन डिवाइडेड बाई फाइव, मतलब one metre per second is equal to eighteen divided by five kilometre per hour. ठीक है, और हमारे पास जो स्पीड थी वो कितनी थी, तो हमारे पास जो स्पीड थी वो थी टेन बाई थ्री। तो फिर से ten, ten by three into eighteen by five, five one ज़ा फाइव, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, फाइव टू ज़ा टेन, और यहाँ है थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सिक्स ज़ा एटीन। तो मतलब हमको मिलता है यहाँ पे ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर। अगर हमारे पास में ये ऑप्शन में है तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है और यहाँ ये ऑप्शन सही है, twelve kilometre per hour is the correct answer. ठीक है, हम धीरे-धीरे अपने क्वेश्चंस को स्पीड अप करते जाएँगे। आप बिल्कुल ये चीज़ के लिए निश्चिंत हो जाइए, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए कि आपका स्पीड कम होने वाला है। एक बार जब आपको चीज़ें समझ में आ जाएं तो फिर आप बाकी सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के समय बहुत ही हाई स्पीड में कर पाएंगे। ओके, तो ये इंट्रोडक्शन है और इसको इंट्रोडक्शन जैसा ही ट्रीट करते हैं। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये है, थर्ड क्वेश्चन कहता है कि a man riding his bicycle covers 150 metre 25 second में। तो अभी हमको distance पता है, टाइम पता है, मतलब हमको स्पीड निकालना है। स्पीड हो जाएगा 150 मीटर कितने टाइम में, 25 सेकंड में। तो आ, ये होता है 25 टू ज़ा फिफ्टी, ट्वेंटी फाइव सिक्स ज़ा वन फिफ्टी। सो हमारे पास में जो metre per second, six metre per second की स्पीड आ गई। अब हमको क्या करना है, हमको इसको कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर आवर में, और अभी अभी हम लोगों ने देखा था कि 18 डिवाइडेड बाय 5 से मल्टीप्लाई कर देना है। तो 6 into eighteen divided by five, okay, और ये हो जाएगा 21.6। So this is our correct answer. Okay, आप ये कैलकुलेट करके देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक जो बस है उसकी स्पीड है 72 किलोमीटर पर आवर। अब वो 5 सेकंड में कितना distance कवर करेगी। सबसे पहले देखते हैं यहाँ किलोमीटर पर आवर है और हमको टाइम पूछा है सेकंड्स में, तो ये हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब जब हम लोगों ने मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर्स में कन्वर्ट किया था तो हम लोगों ने 18 डिवाइडेड बाय 5 से मल्टीप्लाई किया था। अब अगर हम किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इसी नंबर से डिवाइड कर देंगे। तो हमारे पास में क्या है, तो ये है 72 divided by 18 divided by 5, ये जाएगा न्यूमरेटर में, तो हमारे पास हो जाएगा 72 into five divided by eighteen. Okay, अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमको स्पीड क्या मिलेगी, तो, अ, एटीन वन ज़ा एटीन, एटीन फोर ज़ा सेवेंटी टू, तो हमको मिलती है स्पीड 20 मीटर पर सेकेंड। अब आप बताइए कि अगर एक सेकेंड चलने से 20 मीटर distance कवर होता है तो 5 सेकेंड्स चलने से कितना distance कवर होगा। एक सेकेंड में 20 मीटर, दो सेकेंड में 40 मीटर और 5 सेकेंड में मल्टीप्लाई कर देते हैं और हमको मिलेगा 100 metre. So 100 is the correct answer. ठीक है, यहाँ तक की बात अगर आपको समझ में आ गई है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएँ। ये कन्वर्जन वाला पार्ट था और इसके बाद में ग्रेजुअली हम आगे बढ़ेंगे। तो इसके बाद वाला क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूजिंग है और जिन लोगों ने time and work, time and distance, sorry time and work and, uh, pipe and cistern, इस तरीके के जो मेरे पहले के वीडियोस हैं मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक्स डाल दूंगा। तो आप अगर वो वीडियोस देखे, देख चुके हैं तो आपको ये वाला कंसेप्ट बहुत ईजिली समझ में आएगा। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ज़रूर जाइए और वो वीडियो भी देखिए। तो आगे देखते हैं, दो लोग हैं, दो, और उन्होंने एक साथ चलना चालू किया। जो पहला है, मान लीजिए पहले का नाम है ए, तो उसकी स्पीड कितनी है, उसकी स्पीड है 4 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और दूसरे की स्पीड मान लीजिए उसका नाम है बी, तो उसकी स्पीड है 3 किलोमीटर पर आवर। अब क्या होता है कि जो बाद वाला है वो आधा घंटा arrive half an hour before the latter, मतलब जो बाद वाला है वो जो है, जो उससे आधे घंटे बाद पहुंचता है, तो फिर जो है जो distance है वो कैलकुलेट करना है। अब हमको तो पता नहीं है कि distance है कितना, तो सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे फोर एंड थ्री, हमको एक ऐसा नंबर चाहिए जो फोर और थ्री से फुली डिवाइड हो सके, मतलब ऐसा नंबर जो फोर से भी डिवाइड हो तो कोई रिमाइंडर ना बचे और थ्री से भी डिवाइड हो तो कोई रिमाइंडर ना बचे। ऐसा नंबर निकालने के लिए हम यूजुअली lcm निकालते हैं। फोर और थ्री का lcm होता है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व अब समझ लीजिए कि अगर हम लोगों ने अभी माना है और ये कुछ भी मान सकते थे, एक्स भी मान सकते थे, लेकिन हम लोगों ने अपने कन्वीनियंस के लिए इसको बारह माना। अब अगर बारह किलोमीटर चलना है और एक घंटे में चार किलोमीटर चलता है तो बारह किलोमीटर चलने के लिए कितना टाइम लगेगा? आप फिर से समझिए कि पूरा रास्ता बारह किलोमीटर लंबा है। अगर ए को एक घंटे में चार किलोमीटर चल सकता है तो बारह किलोमीटर चलने के लिए उसको कितना समय लगेगा? ट्वेल्व डिवाइडेड बाई फोर, मतलब उसको तीन घंटे लगेंगे। और उसी तरीके से बी को कितने घंटे लगेंगे? तो ट्वेल्व डिवाइडेड बाई थ्री, मतलब बी को वो चार घंटे लग जाएंगे उसी रास्ते में चलने के लिए। अब इन दोनों को जो टाइम लगा उसके बीच का डिफरेंस कितना है? वन आवर। और वन आवर को हम क्या लिख सकते हैं? तो वन आवर को हम लोग लिख सकते हैं सिक्सटी मिनट्स, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में ये नहीं बोल रहा है, क्वेश्चन बोलता है कि उनके पहुंचने में जो distance, मतलब जो डिफरेंस था वो सिक्सटी मिनट नहीं था, तो कितना था? तो वो था हाफ एन आवर, मतलब उन दोनों के किसी जगह में पहुंचने में जो टाइम का जो डिफरेंस था वो हाफ एन आवर था। इससे कितना गुना ज़्यादा? तो इससे आधा। तो उसी तरीके से टोटल distance जो है वो भी बारह किलोमीटर नहीं था, तो कितना रहा होगा? तो टोटल distance भी बारह का आधा वन बाई टू, मतलब सिक्स किलोमीटर रहा होगा। और ये हमारा करेक्ट आंसर है। इस तरी अगर ये चीज़ एक बार में समझ में नहीं आई तो आप परेशान मत होइए, क्योंकि हम लोग इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि walking at the rate of चार किलोमीटर चार kilometre an hour a man covers a certain distance in three hours and forty five minutes. अब उसकी स्पीड क्या है? फोर किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और उसको टाइम कितना लग रहा है? तो three hours and forty five minutes. पहले तो ये कैलकुलेशन मैं आपको समझा दूं कि फोर्टी फाइव मिनट्स का मतलब होता है एक घंटे में कितने मिनट्स होते हैं? सिक्सटी।
और उसको कितने लगे, 45 मिनट्स। तो इसको हम ratio के फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव और फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, मतलब ये थ्री बाई फोर हो गया। और इस तरीके से टोटल टाइम क्या हो गया, three hours three by four hours. Okay, so three three by four, ये एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है। और अगर इसको हम कन्वर्ट करें तो क्या मिलेगा हमको, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, मतलब हमको मिल जाएगा पंद्रह बटा चार, फिफ्टीन बाई फोर। ये ओके इम्प्रॉपर फ्रैक्शन फॉर्म में हम लोगों ने कन्वर्ट कर लिया। तो यहाँ स्पीड कितनी है, फोर किलोमीटर पर आवर की, टाइम कितना है फिफ्टीन बाई फोर, ठीक है। तो ये हमारे क्वेश्चन का पहला सेट हो गया। अब क्या बोलता है कि अगर उसी को वो साइकिल से जाएगा तो उसको 16.5, अब 16.5 को भी हम फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख लेते हैं, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन टू ज़ा thirty two, thirty three by two, तो थर्टी थ्री बाई टू ये हमारी नई स्पीड हो गई। तो टाइम कितना लगेगा ये क्वेश्चन है हमारा। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और ये देखिए, तो रिलेशन समझिए कि दोनों ही केस में जो distance है वो सेम है, और distance का फॉर्मूला क्या है, तो distance is equal to speed into time, ये हम लोगों ने सबसे पहले की स्लाइड में देखा था। तो अब अगर आप फोर किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, ओके, फोर किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आ, टाइम क्या था, जस्ट अ मोमेंट, ओके, तो ओके चलिए देखते हैं। तो मैं क्या बोल रहा था कि अगर आप फोर किलोमीटर पर आवर की स्पीड से फिफ्टीन बाई फोर आवर्स में पहुंचते हैं, तब भी आप वही distance कवर करते हैं जो आप thirty three divided by two की स्पीड से चल के किसी अननोन टाइम टी में कवर करेंगे। यहाँ तक की बात अगर आपको समझ में आई तो अब क्या करना है, करना ये है कि ये फोर और ये फोर तो कट हो जाता है, तो इसको कट कर लेते हैं, और ये थर्टी थ्री बाई टू अगर उधर जाएगा तो ये हो जाएगा फिफ्टीन इंटू टू, ये टू न्यूमरेटर में पहुंच गया, divided by thirty three, मतलब होता है थर्टी डिवाइडेड बाय थर्टी थ्री, या फिर इसको बोल सकते हैं टेन बाई इलेवन, और यही हमारा टाइम है। तो देखते हैं कि टेन बाई इलेवन अगर हमारे ऑप्शन में है कि नहीं है। ओके, यहाँ थोड़ी प्रॉब्लम है, और टेन बाई इलेवन जो है वो आवर्स में था, तो ये टेन, ये जो टेन है इसको हमको मिनट्स में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और उसके बाद में इलेवन से डिवाइड करना पड़ेगा। ये जब आप करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा fifty four point five four five four, और इसलिए fifty four point five five ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो मैं आप लोगों से यही बोलूँगा कि आप ये कैलकुलेशन कीजिए और उसके बाद में कंफर्म करके बताइए कि ये, ये मेरा आंसर सही है कि नहीं है। ओके, आगे बढ़ेंगे हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है? हमारा अगला क्वेश्चन कहता है ये, तो एक बैलगाड़ी है बुलॉक कार्ट, अब इसको क्या करना है, 120 किलोमीटर चलना है, तो distance ले लेते हैं 120 किलोमीटर। ओके, अब इसके लिए इसके पास में टाइम कितना है, 15 घंटे हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन अब क्या बोल रहा है कि थ्री फिफ्थ ऑफ the journey उसने, ओके, तो three fifth of the time, तो हमारे पास में पहले ही है कि 15 आवर्स हैं और इस 15 आवर्स का थ्री फिफ्थ, तो क्या होगा थ्री फिफ्थ, तो थ्री बाई फाइव इंटू ये फाइव है, ओके, इंटू फिफ्टीन, और ये हो गया थ्री थ्री फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, मतलब नौ घंटे में, नौ घंटे में ये आधा distance, distance क्या है 120 किलोमीटर है, ओके, तो 120 का आधा कितना होता है 60 किलोमीटर, तो 60 किलोमीटर तो ये 9 घंटे में चल चुका है। ओके, अब टोटल 15 घंटे थे, तो बचे कितने घंटे, 6 घंटे, और इस 6 घंटे में हमको distance कितना कवर करना है, 60 किलोमीटर। यहाँ तक की बात समझ में आ रही है ना भाई? तो अब अगर 60 किलोमीटर 6 घंटे में कवर करना है तो हर हालत में हमको हर एक घंटे में कितना चलना पड़ेगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी, मतलब 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड मेंटेन करनी पड़ेगी। And this is our answer. ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन कहता है ये, you arrive at your school at five minutes late if you walk with a speed of चार kilometre per hour, but if you arrive ten minutes, but you arrive ten minutes before if you walk at five kilometre per hour. तो अगर आप चार किलोमीटर पर आवर की स्पीड से घर, घर से स्कूल जाएंगे तो पाँच मिनट लेट पहुंचेंगे, और अगर पाँच किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलेंगे तो दस मिनट पहले पहुंच जाएंगे। तो अब मैं आप लोगों को एग्जाम्पल बता देता हूँ। मान लिया जाए कि स्कूल के शुरू होने का टाइम है नाइन ओ क्लॉक। अब आप पाँच मिनट लेट पहुँचे, मतलब आप पहुँचे नाइन फाइव में, और अगर आप पाँच मिनट जल्दी पहुँचे तो आप किस समय पहुँचेंगे? एट फिफ्टी में। ये दस मिनट पहले पहले पहुँच गए। और इसको अगर सॉल्व करेंगे तो हमारे पास टाइम कितना बचता है, मतलब पहले पहुँचने में और बाद में पहुँचने में का डिफरेंस कितना है, पंद्रह मिनट का। ये बात आप ध्यान रखिएगा। अब हमको distance नहीं पता है और वही तो निकालना है, तो distance नहीं पता है तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे? देखिए, ए ये पहला केस है जब आप कितने स्पीड से चलते थे, फोर की स्पीड से, और बी जब आप कितने की स्पीड से चलते थे, फाइव की स्पीड से। क्योंकि हमको distance नहीं पता है तो हम distance एक्स भी मान सकते हैं, वाई भी मान सकते हैं, तो इससे ज़्यादा अच्छा है कि हम एक नंबर मान लें। अब वो कौन सा नंबर मानेंगे, तो वो है एक ऐसा नंबर जो दोनों से पूरी तरीके से डिवाइड हो सकता है। कौन सा नंबर होगा वो? ट्वेंटी। अब ध्यान से देखिए, अगर आप चार किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलेंगे तो ट्वेंटी किलोमीटर कवर करने के लिए आपको कितना टाइम चाहिए? ट्वेंटी डिवाइडेड बाई फोर, मतलब आपको पाँच घंटे लगेंगे। Is it clear? और अगर आप पाँच किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलेंगे तो फिर आपको ट्वेंटी किलोमीटर कवर करने के लिए कितनी, कितना टाइम लगेगा? Four kilometre, four, four hours लगेंगे। तो आप अब ये दोनों बातें जो है हमारे पास क्लियर हो गई। अब आप बताइए कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है। अगर आप पाँच की स्पीड से पहुंचते हैं, चलते हैं, या आप चार की स्पीड से चलते हैं, तो सेम distance कवर करने के लिए आपको कितना टाइम लगेगा? डिफरेंस आएगा वन आवर का। वन आवर को हम लिख सकते हैं सिक्सटी मिनट्स।
ठीक है, यहाँ तक की बात सही है। लेकिन क्वेश्चन बोल रहा है कि उनको 60 मिनट का डिफरेंस नहीं है, तो कितने का डिफरेंस है? 15 मिनट्स का। और ये 60 मिनट्स का कितना है? वन बाई फोर है। मतलब ये है कि अगर उनके, उनको जो टाइम लग रहा है वो एक्चुअल टाइम का वन बाई फोर है, तो हम लोगों ने जो distance माना है वो भी 20 किलोमीटर हो, ना होके उसका वन बाई फोर होगा। 20 डिवाइडेड बाई फोर होता है 5 किलोमीटर। तो हमारा सही आंसर होना चाहिए 5 किलोमीटर। देखते हैं, और 5 किलोमीटर हमारा करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, so this is the right answer. आपको ये चीज़ अगर अच्छी लगी है तो सबसे पहले तो आप क्या कीजिए कि आप लाइक बटन प्रेस कर दीजिए, और उसके बाद में ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको फ़ायदा हो सके। हर बार जब मैं नई वीडियो डालूं तो आपको सबसे पहले पता चले। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, सरिता और जूली। अब इन लड़कियों को क्या हो गया भाई, तो देख लेते हैं, बात करते हैं इनसे। सरिता और जूली एक साथ चलना चालू करती हैं एक ही जगह से, तो चलो भाई एक जगह बना लेते हैं। अब यहाँ से सरिता और जूली दोनों चलने लगी और ये दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में जा रही हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो एक लड़की इधर चली गई सरिता, और एक लड़की जूली इधर चली गई। ठीक है, अब क्या हो रहा है कि जैसे जैसे ये आगे बढ़ते जा रही हैं, इनके बीच का डिफरेंस distance जो है वो बढ़ता जा रहा है। ठीक है, और अभी क्या बोल रहा है कि वो distance कितना हो जाना चाहिए, 18 किलोमीटर। तो ये distance हो जाना चाहिए 18 किलोमीटर। ठीक है, और सरिता की स्पीड कितनी है, तो सरिता की स्पीड है फाइव बाई टू। देखिए यहाँ पे टू एंड हाफ है, तो हम लोगों ने इस मिक्स्ड फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया फाइव बाई टू। और जूली की स्पीड है टू। अब आप समझ जाइए कि अगर एक की स्पीड फाइव बाई टू है और दूसरे की स्पीड टू है और ये ऑपोजिट डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं, तो इन दोनों की स्पीड ऐड हो जाएगी। ठीक है, तो five by two plus two कितना होता है, तो ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, सो नाइन बाई टू। ठीक है, नाइन बाई टू की स्पीड से अगर इनको एटीन किलोमीटर कवर करना है तो कितना टाइम लगेगा, तो हम डिवाइड फार्मूला लगा देते हैं। ये है distance और ये है स्पीड। हमको टाइम निकालने के लिए distance अपॉन स्पीड करना है। Eighteen divided by nine divided by two.
और ये जो टू है ये यहाँ से उठ के डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में जाएगा तो यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, नाइन टू ज़ार एटीन और टू टू ज़ार फोर, तो इनको चार घंटे लगेंगे। This is the correct answer. ठीक है, अब बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन क्या बोलता है ये देखते हैं। A is twice as fast as B, speed की बात हो रही है भाई साहब, तो अभी ए और बी के रिलेशन बात कर लेते हैं। ए एक घंटे में दो किलोमीटर चलता है तो बी एक घंटे में एक ही किलोमीटर चलता है। ठीक है, and C is okay, B is thrice as fast as C. तो अब बी और सी के रिलेशनशिप की बात कर लेते हैं। तो बी अगर एक किलोमीटर चलता है तो सॉरी ए सी अगर एक किलोमीटर चलता है तो बी उसी टाइम में तीन किलोमीटर चल लेता है। अब बी की वैल्यूज़ अलग-अलग हैं जो कि नहीं होनी चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इस पूरे में थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमको क्या मिलेगा, A ratio B ratio C की वैल्यू मिलेगी क्या, वन थ्री और यहाँ सिक्स हो जाएगा। ठीक है, अब अगर आप लोगों को ये ratio एंड proportion में तो मैंने इसे बहुत डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, तो अगर आपको ये चीज़ ज़्यादा अच्छे से समझनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देखो और रेशियोज एंड proportion भी पढ़ लो। ओके, तो अब सी के कंपैरिजन में ए की स्पीड छः गुना ज़्यादा है भाई। अब क्या होता है कि जिस okay the journey covered by okay, तो जिस डिस्टेंस को कवर करने में सी को डेढ़ घंटे लगते हैं उस distance को ए कितने टाइम में कवर करेगा। तो अब आप देख लीजिए फॉर्मूला क्या है। फॉर्मूला ये है कि distance D is equal to speed into time. अब ये तो दोनों के लिए सेम होने वाली है, तो फिर क्या होता है कि ए और सी की बात कर रहे हैं, ए की स्पीड छः गुना ज़्यादा है, तो अगर सी की स्पीड वन है तो यहाँ ए की स्पीड क्या हो जाएगी, छः हो जाएगी। ठीक है, और डेढ़ मिनट, डेढ़ घंटे वन एंड हाफ, एक घंटे में होते हैं भाई साठ मिनट और आधे घंटे में होते हैं तीस मिनट। ओके, तो इन दोनों को जोड़ लेते हैं तो यहाँ पे हो जाता है नब्बे मिनट। तो यहाँ अगर नब्बे मिनट मल्टीप्लाई कर दें तो अब ए को कितना टाइम लगेगा, ये टी है और हमको पता नहीं है। यहाँ तक की बात क्लियर हो गई। अब टी निकालना है और यहाँ इक्वल टू साइन है क्योंकि distance of A distance of C दोनों बराबर हैं, वही distance कवर कर रहे हैं उन लोग। तो अब क्या करेंगे, ये सी को सॉरी ये सिक्स को हम दूसरे साइड ट्रांसफ़र करेंगे और ये यहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा। तो सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, मतलब ये हो गया कि पंद्रह मिनट में ही ए वो distance कवर कर लेगा जिस distance को कवर करने के लिए सी को डेढ़ घंटे लगते हैं। आई आई होप कि ये हमारे ऑप्शन में भी हो क्योंकि यही करेक्ट आंसर है। तो देखते हैं, और पंद्रह minute, yes it is, so पंद्रह minute is the correct answer. Okay, अब ये था हमारा पहला वीडियो time and distance का। ओके, और इसके बाद में बहुत सारे ऐसे ट्रिकी क्वेश्चंस मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाला हूँ जो यूजुअली कंपटीशन exams में पूछे जाते हैं। सो, आप अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ये सही टाइम है क्योंकि इससे आप ही का फ़ायदा है, आपको ही हमारी इतनी सारी मेहनत के बाद में क्वालिटी वाली चीज़ सीखने के लिए मिल रही है। तो सब्सक्राइब the channel अपने फ़ायदे के लिए और हमको भी इनकरेज करने के लिए। लाइक करने से हमको ज़्यादा अच्छा लगता है तो लाइक तो ज़रूर कर ही देना। Okay, these videos are brought to you by Photon and like कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब तो कर ही दो। And my name is Abhinav Toshanshu Pandey. Thank you.